इस country के लोग सेक्स करना भूल गया है इनका money नहीं करता है लेकिन इनकी government को बड़ी problem हो गई है क्योंकि बच्चे ना करने की वज़ास है इनकी young workforce काफी shrink कर गई है अब ये हर साल यहां की government को परिशान करता है इसलिए इनोंने anime का साहरा लिया और इनोंने डाली anime में हर चीज़ और वो भी थोड़ी बड़ा चड़ा कर जैसे anime में कोई female character है तो उसे unrealistic way में hot and seductive दिखाना ताकि वहाँ का youth influence हो और थोड़ा sexually active हो यही नहीं, इन anime characters को हर चीज़ में overly seductive दिखाया गया और यही character जिनके merge पर भी दिखाई देने लग गया ताकि वहाँ के लोग जाने अन जाने में sex के बारे में सोचे तो सही और करे भी